तो आज की वीडियो होने वाली बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। हम जानेंगे वेरियस आपके चलाए गए ऑपरेशंस के बारे में, हम जानेंगे कि कौन आपके फर्स्ट चीफ डिफेंस स्टाफ बने हैं, साथ में ही हम जानेंगे आईएसआरओ ने क्या डेवलपमेंट किया है और कौन-कौन सी उन्होंने नई मिसाइलें लॉन्च किए हैं, बिहार ने क्या किया है, साथ में आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में आज यहाँ जानेंगे, यूथ डे के बारे में जानेंगे, किसने इंडिया में क्लीनेस्ट सिटी के बारे में जानेंगे और गोल्डन ग्लोब के बारे में जितने भी अवार्ड हैं और फायर के बारे में जानेंगे जो ऑस्ट्रेलिया में लगी थी, और मेडिकल के बारे में जानेंगे, फैसिलिटीज़ जो प्रोवाइड करी हैं गोवा ने, स्पोर्ट्स current affairs के बारे में जानेंगे। और इस वीडियो को आज अगर आपने देख लिया पूरा तो आपका कोई भी current affairs January का बचेगा नहीं, ये मेरी गारंटी है। और ठीक है, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता देता हूँ दोस्तों, मेरा नाम है मोनू मधुकर और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं वेरियस प्लेटफॉर्म पे और फॉलो कर सकते हैं मुझे Facebook, Instagram और टेलीग्राम पे भी, तो वहाँ पर मुझे मैसेज भेज सकते हैं आप। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, वेरियस वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के और फटाफट से हम current affairs को चेक करेंगे। तो सबसे पहली बात है आपका आरबीआई ने लॉन्च की है मानी ऐप। मानी ऐप की फुल फॉर्म आप मुझे बताना। और मानी ऐप में क्या होगा कि जो मतलब एक तरह से देख नहीं पाते हैं लोग, जो विजुअली चैलेंज है, उनके लिए ये बहुत हेल्पफुल रहेगी। और ये आपकी जो नोट की करेंसी है उसको पढ़ने में और उसको मतलब पहचानने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो ये मानी ऐप लॉन्च करी है आरबीआई ने। साथ में ही आपकी जो पीएम मोदी ने इंटरेक्ट किया है बच्चों के साथ में, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, और आप सभी को पता होगा परीक्षा पे चर्चा ये आपका तीसरा एडिशन था, इससे पहले भी दो एडिशन हो चुके हैं और ये तालकटोरा स्टेडियम में न्यू दिल्ली में पूरा ऑर्गेनाइज कराया गया है। जेपी नड्डा यहाँ पर आपके बने हैं प्रेसिडेंट ऑफ बीजेपी, ग्यारह, मतलब ये ग्यारहवें प्रेसिडेंट हैं। साथ में ही आप सभी को पता होना चाहिए आंध्र प्रदेश एक ऐसा स्टेट बन गया है जो आपकी तीन राजधानियां रखेगा अपनी अपनी, ठीक है। ये आपकी अमरावती, कुरनूल और विशाखापट्टनम, और इसको मंजूरी मिल गई है बिल को पास होने में, ठीक है। साथ में ही अगर ये देखिए अगली न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, दिल्ली जो गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया गया है कि वो जो प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन है उसका नाम चेंज करके करेगा आपका सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन, और इसको मंजूरी मिल गई है। साथ में ही अगली न्यूज़ है, इंडिया में रिकॉर्ड गए हैं सबसे ज़्यादा मतलब बच्चे का जन्म 67,385, और ये चाइना और नाइजीरिया को भी इन्होंने पीछे छोड़ दिया है। गुजरात में अभी पाँच नए मेडिकल कॉलेजेस खुलेंगे और ये इन जगहों पे हो गए, और आप देख सकते हैं इन जगहों।
अगली न्यूज़ है हमारी कि मोस्ट पावरफुल पासपोर्ट का दर्जा मिला है जापान को, और ये दिया है आपका इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन में। और इंडिया का कौन सा स्थान है यहाँ पर आप मुझे बता सकते हैं। साथ में ही जो पीएम शेख हसीना है, आपकी बांग्लादेश की पीएम है, इन्होंने लॉन्च कर दिया गया है ई पासपोर्ट सुविधा लॉन्च की है, और ये आपकी फर्स्ट कंट्री बन गई है साउथ एशिया की, और इंडिया ने भी अभी तक ये नहीं किया है। इन्होंने चिप लगा दिया अपने पासपोर्ट में, जिससे कि डिजिटलाइजेशन होगा और उसको मदद मिलेगी बहुत ज़्यादा। साथ में ही बात करें तो आपके जनरल बिपिन रावत हैं, इन्होंने पद ग्रहण कर लिया है आपके फर्स्ट चीफ डिफेंस का। और अभी जो ये रिसेंटली मतलब ये आपके चीफ ऑफ आर्मी थे और इन्होंने अब, अ, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का पद ग्रहण कर लिया है। तो अब चीफ ऑफ आर्मी की पद तो खाली हो गया, तो उसकी जगह कौन आया है? उसकी जगह आए लेफ्टिनेंट जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। ये बेसिकली आपके डिप्टी चीफ थे पहले, तो इस चीज़ को थोड़ा देख लेना। साथ में ही इंडिया ने सेलिब्रेट किया है अपना सेवेंटी सेकेंड आपका आर्मी डे, और कब आर्मी डे सेलिब्रेट करता है? पंद्रह जनवरी को। तो ये देख लेना इसके पीछे रीज़न क्या है, इंडिया क्यों सेलिब्रेट करता है आर्मी डे। साथ में ही इंडिया ने ऑपरेशन वनीला चलाया है, आप सभी को पता होगा मेडागास्कर ये आपका इंडियन ओशियन में सिचुएटेड है मेडागास्कर, और ये आता है आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में। और ये यहाँ पर देख सकते हैं आप, इतना सुंदर एक तरह से आइसलैंड है, और ये एक तरह से मेडागास्कर एक सेल्फ अलग से ही कंट्री है इनकी, मेडा रिपब्लिक मेडागास्कर। तो इंडिया ने क्या किया है कि इसमें बहुत सारे, अ, साइक्लोन वगैरह आते रहते हैं, और अभी रिसेंटली एक साइक्लोन आया है, फ्लड वगैरह आते रहते हैं। तो इंडिया ने क्या किया है, जनवरी में, अ, एक ऑपरेशन वनीला चला के इसमें जो रिलीफ वगैरह था वो दिया, वहाँ पे खाना फूड वगैरह कपड़े सब पहुँचाए, दवाइयाँ वगैरह, तो कि उनके मेडागास्कर वाले लोगों को मदद मिल सके। इसके साथ में ही अगली न्यूज़ है आपकी जो I S R O है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसके के सिवान आप सभी को पता होगा चीफ हैं सर हमारे, और इन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया गया है the mission plan by the India Space Research Organisation for the year 2020। The I, the ISRO has planned 25 missions for the 2020, among which a spaceport will be built at Tamil Nadu. और तमिलनाडु में ये स्पेस पोर्ट बनाएंगे अपना, इस चीज़ का ध्यान रखना। नेक्स्ट आपका ISRO will launch G set, और ये जी सेट थर्टी लॉन्च करेगा और ये चेंज करेगा आपका INSAT four A spacecraft को। और इंडिया ने ये लॉन्च किया है आपका मिलके किसके साथ में, फ्रेंच गुआना के साथ कोलैबोरेट करके ये।
तो ये आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ है हमारी India successfully test fire nuclear capable four K ballistic missile. ये नाम याद रख सकते हैं आप। इन्होंने यह कहाँ पे आपका इंडियन जो कोस्ट है उसके आंध्र प्रदेश के पास में ही ये, ठीक है, उन-, 19 जनवरी को सक्सेसफुली ट्रायल कंप्लीट कर लिया है इसका। और इसकी रेंज है आपकी मारक क्षमता इसकी 3500 किलोमीटर है। डीआरडीओ ने ये बनाया है और डीआरडीओ की फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट आपके जो बिहार गवर्नमेंट है उन्होंने रिसेंटली डिसाइड किया है कि अरुण जेटली जी हैं उनका देहांत हो गया है, तो उनकी बर्थ एनिवर्सरी दिसंबर अट्ठा-, 28 को आती है, तो उसको वो हर साल एक तरह से बिहार मतलब फंक्शन की तरह से सेलिब्रेट करने की उन्होंने सोची है। तो एम्स में इनका देहांत हो गया था दिल्ली में, कब? 24 अगस्त 2019 को। साथ में ही, अ, माइकल पात्रा ने डिप्टी गवर्नर ऑफ आरबीआई के रूप में स्थान प्राप्त किया है और इन्होंने एक तरह से स्थान ग्रहण किया है आर, डिप्टी आरबीआई के रूप में। अभी टोटल मिला के 3 डिप्टी गवर्नर है आरबीआई में और एक आपके गवर्नर है। आप मुझे एक जो गवर्नर है उनके बारे में बताना। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पर ये है कि केरला ने टॉप किया है किसमें? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है क्या? ये 2015 में एक तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमने लिए थे और इनमें से हमें कंप्लीट करने हैं 2030 तक। ये सारे कंप्लीट करने हैं कि हमारे देश में कोई गरीब नहीं रहना चाहिए, कोई भूखा नहीं रहना चाहिए, हेल्थ सबकी अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन होनी चाहिए, जेंडर में कोई इक्वलिटी इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, लड़का लड़की सब बराबर, अच्छा पानी की सुविधा, सैनिटाइजेशन सब जगह होना चाहिए, अफोर्डेबल और क्लीन एनर्जी मिलनी चाहिए सबको, और यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ होनी चाहिए। तो ये पूरे 17 आप देख सकते हैं इतने अच्छे गोल्स, और इसमें केरला ने टॉप किया है और नीति आयोग द्वारा ये बनाए गए गोल्स हैं। साथ में ही जम्मू कश्मीर और लद्दाख यहाँ पर सबसे नीचे रहे हैं लिस्ट में। Next is the national youth day. आप सभी को पता होगा नेशनल यूथ डे आपके 12 जनवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं। वो सेलिब्रेट करते हैं आपके स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस को। और इस, इसका एम क्या है? The aim is to promote optimist thought among the youth of the nation. और एक तरह से नेशनल यूथ डे इसे बोला जाता है। इस दिन रैली वगैरह निकाली जाती है बहुत बहुत कॉलेजों में। साथ में ही ये देखें आप, इंदौर को क्लीनेस्ट सिटी का दर्जा फिर से मिल गया है तीसरी बार, और ये यहाँ पर टॉप 10 सिटीज़ हैं। आप ये देख सकते हैं इंदौर कितना क्लीन है और इन्होंने अपनी क्लीननेस को बरकरार रखा है। इसके लिए मैं एक तरह से तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ इंदौर का। नेक्स्ट आपका है कि इंडिया ने आंध्र प्रदेश और केरला आपके सॉरी कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और केरला, इन्होंने अपना हाईएस्ट ग्रोथ किया गया है फॉरेस्ट का, सबसे ज़्यादा इन्होंने फॉरेस्ट ग्रो, ग्रो किया है। और आप सभी को पता होगा मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट है एरिया वाइज अगर देखें तो, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका है union minister of human resource development जो आपके हैं रमेश पोखरियाल जी, ठीक है, पोखरियाल जी। तो उन्होंने बेसिकली क्या किया, अट्ठाईस, ट्वेंटी एट्थ न्यू दिल्ली में उन्होंने क्या किया, वर्ल्ड बुक फेयर का ऑर्गेनाइज, अ, मतलब इनाग्रेट किया गया है, ठीक है। साथ में ही ये अगली न्यूज़ है कि कोलकाता जो पोर्ट ट्रस्ट था उसका नाम चेंज करके अब क्या कर दिया गया है, श्याम प्रसाद मुखर्जी, और ये किया गया है पीएम मोदी द्वारा। गोल्डन ग्लोब का अवार्ड हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है और ये अभी सतहत्तरवीं बार ऑर्गेनाइज किया गया है। इसमें जो मूवी का नाम है आपका 1917, ये मूवी का नाम है, इसको एक तरह से बेस्ट पिक्चर ड्रामा के अवार्ड मिला गया है और इसके जो एक्टर थे और एक्ट्रेस था उनको भी मिला है। साथ में ही अगर हम बात करें इसका, तो ये ऑर्गेनाइज हुआ था आपका कैलिफोर्निया में 5 जनवरी 2020 को। और इस मतलब गोल्डन ग्लोब में ही आपका सक्सेशन जो एक आपका American comedy drama television series है उसको भी बेस्ट आपका टेलीविज़न सीरीज़ का ड्रामा कैटेगरी में अवार्ड दिया गया है, ठीक है। और साथ में अगर हम बात करें जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने दादा साहब फाल्के अवार्ड आप सभी को पता होगा अमिताभ बच्चन जी को मिला है। और अमित शाह ने अभी आपके होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, और उन्होंने लॉन्च करी है कौन सी बुक, कर्म योद्धा ग्रंथ, और ये है आपके पीएम मोदी के ऊपर। तो नेक्स्ट आपका अभी रिसेंटली बॉलीवुड एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण को दिया गया है क्रिस्टल अवार्ड, किसके द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। साथ में ही अगली न्यूज़ है Hyderabad has been named most dynamic city का अवार्ड एक तरह से मिल गया है किसको, हैदराबाद को, और ये दिया गया है जोन्स लांग लासले के द्वारा, जे एल एल के द्वारा। नेक्स्ट आपका है according to the carbon disclosure project 2019 India has secured fifth rank, India को फिफ्थ रैंक मिला है। नेक्स्ट आपका है Sheikh Khalid bin Khalifa bin अब Abdulaziz Al Thani has been appointed. ये इतना बड़ा नाम है, ये एक्चुअली है क्या, ये आपके हैं कतर के नए प्रधानमंत्री, ठीक है। तो इन्होंने किन की जगह ली है, शेख अब्दुल्ला, इनकी जगह इन्होंने ले ली है। नेक्स्ट आपका है आईएसआरओ ने बेसिकली ट्रेनिंग हब बनाया है, किसको, एस्टेब्लिश फॉर चलार के मतलब चलाकारे कर्नाटक में जो है, ये प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ मैं, कोई बात नहीं, आप जो कर्नाटक साइड का है वो एक बार अच्छे से प्रोनाउंस कर लेना। तो शायद ये चला करे हो जाएगा, ठीक है, चला करे। ये बेसिकली क्या है ये जान लीजिए आप, चला करे को मतलब मत समझिए। जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उसने क्या किया है कि एस्ट्रोनॉट के लिए ट्रेनिंग हब बनाया है और ये मतलब बनाएंगे कर्नाटक में, ठीक है। और नेक्स्ट आपका इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो आपका I S R O है, ठीक है, इसके हेड कौन है? के सिवान, आप सभी को पता होगा। हैज़ तो एक तरह से आपका हूबहू बिल्कुल स्पेस जैसा एनवायरनमेंट इसमें दिया जाएगा। ह्यूमन स्पेस फ्लाइट इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट कहाँ चला करे में आपका कर्नाटक में। और the centre will be build at cost, कितने कॉस्ट में ये बन के तैयार होगा आपका? 2700 करोड़ रुपए इसमें लगेंगे और ये प्रॉपर फंक्शन कर जाएगा आपका 2022 तक। और अभी तो बीमारी चल रही है तो अभी कुछ कह नहीं सकते। नेक्स्ट आपका Supreme Court approved introduction of African cheetah in India. तो अफ्रीकन चीता को जो सुप्रीम कोर्ट ने पहले मोहर लगाने से मना कर दिया था, कहा था कि ये एक फॉरेन स्पीसीज है और अभी इन्होंने अप्रूव दे दिया गया है। अब देखते हैं इसको कहाँ लाया जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका it is believe that the 50%, मतलब कि अब ये पूछा जा सकता है एग्जाम में कि सबसे ज़्यादा मरने वाले जानवरों की परसेंटेज में मतलब से कौन से जानवर थे। मतलब आप सभी को पता होगा कि ऑस्ट्रेलिया में इतनी भयंकर आग लगी थी तो उसमें कोलास थे, हालांकि और भी जानवर यहाँ पर ग्रसित हुए थे और लेकिन लगभग 50 करोड़ से भी ज़्यादा वाइल्ड लाइफ यहाँ पर मारे गए थे आग, आग, आग के कारण, और जिसमें सबसे ज़्यादा आपके कोआलास थे। तो इसका थोड़ा ध्यान रखना कि कोआलास यहाँ पर आंसर है इसका। नेक्स्ट आपका बहुत ही ज़्यादा वुमेन एम्पावरमेंट के लिए इंटरेस्टिंग स्टेप है आपका गोवा गवर्नमेंट के द्वारा। तो इन्होंने क्या किया है, एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने देते हुए, वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देते हुए 5 लाख का लोन एक तरह से जो कि इंटरेस्ट फ्री लोन रहेगा और टेन्योर रहेगा इसका 5 साल का। और ये आपका यशवनी स्कीम लॉन्च की गई है, ये इसका नाम है यशवनी स्कीम, ठीक है, स्कीम। नेक्स्ट आपका है जो स्वास्थ्य शक्ति प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, इसमें क्या रहेगा, वेलनेस और वेलफेयर वुमेन के लिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उनको कोई दिक्कत ना आए, और भी बहुत सारे उनके ब्रेस्ट कैंसर से भी इशू आते हैं तो उसकी स्क्रीनिंग के लिए भी इसमें ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग इनिशिएटिव भी लिया गया है। साथ में ही अगर हम बात करें इंडियन एनवायरमेंटल इकोनॉमिस्ट, ठीक है, आप सभी को पता होगा Pawan Sukhdev has jointly won 2020 का इनको अवार्ड मिला है टेलर प्राइज। तो ये एक तरह से बहुत खुशी की बात है। नेक्स्ट आपका है तो आप सभी को पता होगा एबॉर्शन इंडिया में अवैध है, और लेकिन जो medical termination pregnancy amendment bill ये एक तरह से पास हो गया है और लोकसभा में इसको पास कर दिया गया है 17 मार्च 2020 को। इसके थ्रू होगा क्या, ये देखिए आपकी upper limit of legal मतलब एबॉर्शन के लिए लीगल परमिशन मिल जाएगी आपके 24 वीक्स की भी। अगर 24 वीक्स भी हो गए हैं तब भी आप एबॉर्शन करा सकते हैं। ये क्यों कर रहे हैं आप इस चीज़ को जानिए। तो इसके लिए देखिए जो मतलब रेप सर्वाइवर एक तरह से विक्टिम्स कहेंगे आप उनके लिए, और या फिर कोई इंसिस्ट है उनके लिए ये मतलब एक तरह से थोड़ी मदद करी गई है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन है तो अब रेप जैसी चीज़ें तो है तो बहुत ही बुरी बात, तो इसके लिए तो हमेशा एक ही कड़े से कड़ा कानून होना चाहिए भारत में। और नेक्स्ट है इरफान पठान रिटायर कर गए हैं आपके, जो आप सभी को पता होगा कि क्रिकेट के ये बहुत ही ज़्यादा इनका अच्छा करियर रहा है। और नेक्स्ट आपका न्यूजीलैंड लोकेटर स्मैश, मतलब लोकाटर ने मतलब छः छक्के एक साथ मार के ये बन गए seventh batsman in the world जिन्होंने लगातार छः छक्के मारे हैं। सबसे पहले सिक्स किसने मारे थे एक ही बार में आप मुझे नाम बताना। नेक्स्ट आपका ICC cricket committee will discussing the proposal of four four day test matches to मतलब अब चार दिन का ये इन्होंने डिसाइड करने का सोचा है। नेक्स्ट आपका, और आप सभी को ये बता दें जो ईरान की कीमिया अलीजादे हैं और रिसेंट वो ओलंपिक में गोल्ड मतलब मेडलिस्ट भी हैं, ठीक है। तो ब्रॉन्ज मेडल उन्होंने ओलंपिक में जीता था 2016 की। ये ईरान की रहने वाली है। इन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे ये बताया है कि मतलब वो अपने ईरान की मतलब नागरिकता को छोड़ने वाली हैं, मतलब छोड़ छोड़ रही हैं, ठीक है। तो ये कौन से गेम की खिलाड़ी हैं? ये आपकी टाइक्वांडो की है, और इस चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखना। और कौन से देश की ये नागरिकता लेने वाली है ये आप मुझे बताना। नेक्स्ट आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग खेलो इंडिया के ऊपर मेरी एक पूरी डिटेल वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, बहुत ही जल्द आने वाली है, जिसमें आपको खेलो इंडिया के बारे में सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। अभी थर्ड एडिशन इसका गुवाहाटी में संपन्न हुआ है और इसमें बेसिकली आपके January 10 से लेके 22 तक कंप्लीट हुए हैं। इसमें महाराष्ट्र मेडल टैली में नंबर वन पे था, 28 गोल्ड थे इनके, हरियाणा थर्ड पे था। और इससे पहले सबसे पहला आपका दिल्ली में ऑर्गेनाइज हुआ था ये, फिर आपका पुणे में जो महाराष्ट्र में हुआ, और थर्ड ये एडिशन थे आपके गुवाहाटी में। और अभी Khelo India university games first time Bhubaneswar में के आई I T में ऑर्गेनाइज हुए थे।
नेक्स्ट आपकी है कि जो इंडियन वेट लिफ्टर है सरबजीत कौर, उनको बैन कर दिया गया है चार साल के लिए डोपिंग के मामले में। और नाडा एक तरह से नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है और नेशनल लेवल पे देखती है नाडा और वर्ल्ड लेवल पे देखती है वाडा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। तो इस चीज़ का थोड़ा सा फुल फॉर्म्स का ध्यान रखना। इन्होंने क्या किया, अभी जो नाडा ने एक तरह से एनालाइज किया और इनमें प्रोहिबिटेड सब्सटेंस पाए गए, और ये सब्सटेंस कौन से हैं आपके, डाईहाइड्रो एलजीडी और आपके ऑस्ट्राइन और सेलेक्टिव एंड्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर, जिसको हम साम्स बोल देते हैं शॉर्टकट में। और ये आपके ऑस्ट्राइन भी एक तरह से साम्स का पार्ट है जो आपका वेट लूज करने में मदद करता है और मसल पावर इंप्रूव करने में मदद करता है। और इसमें आपके जो एंड्रोजेनिक हार्मोन्स हैं ये इम्प्रूव हो जाते हैं और साथ में ही आपके इस्ट्रोजन बनना थोड़े कम हो जाते हैं, जिससे कि आपके मेल लाइक स्ट्रक्चर और मेल लाइक मतलब मूवमेंट्स एक तरह से स्ट्रेंथ वगैरह सब कुछ इंप्रूव होती है। वेट लिफ्टिंग में बेसिकली आपके दो इवेंट होते हैं, आपके मतलब स्नैच और क्लीन एंड जर्क। ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये आपकी स्नैच मतलब क्लीन एंड जर्क की है और इसमें चार पोजीशन होती है बेसिकली। ये होल्डिंग के यहाँ से एक तरह से शग से लेके जर्क करके यहाँ होल्ड करेंगे, फिर उसके बाद में उसको पुश करके पूरा एक तरह से स्टैंड करके दिखाना होता है और तब आपका जजेस बोलेंगे ये क्वालिफाई है और ग्रीन कलर की लाइट जल जाएगी, तो आप, अ, मतलब लिफ्ट एक तरह से प्रॉपर है और गुड लिफ्ट उसे बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में स्नैच होता है, उसमें एक ही बार में स्नैच करके और डायरेक्टली उसमें थोड़ी सी ग्रिप वाइड होती है, तो इसको एक बार सर्च करके देख सकते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है India's P Mangesh Chandran has won a prestigious ninety fifth international chess congress title इन्होंने जीता और इन्होंने हराया किसको है, मतलब ही defeated India's grand master Deep Sant Gupta in eighth round, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा देख लेना। चेस के चेस चेस की ही अगली न्यूज़ है आपकी, इंडियाज फीमेल चेस प्लेयर कौन, कोनरू हम्पी, कोनेरू हम्पी बोलते हैं इनको, ठीक है। Koneru Humpy won title by defeating India's Lai Tingji, ठीक है। लाई टिंगजी को हरा के कोनेरू हम्पी ने एक तरह से टाइटल जीता है ये। और ये आपका सभी को पता होना चाहिए कि कोनेरू हम्पी आपके अर्जुन अवार्ड भी रह चुकी हैं और पद्मश्री भी इनको मिला है 2007 में। और अर्जुन अवार्ड में कितने रुपए मिलते हैं ये आप सभी को पता होना चाहिए, कितनी धनराशि इसमें मिलती है। साथ में ही आप सभी को पता होना चाहिए, ये पॉली अमरीगर अवार्ड आपके जसप्रीत बुमराह सर को मिला है और ये बीसीसीआई ने अनाउंस करे थे आपके जनवरी बारह बारह जनवरी को, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, एक ट्रॉफी होती है, एक साइटेशन और एक आपका कैश अवार्ड कितना मिलता है, पंद्रह लाख रुपए। तो बहुत ही ज़्यादा कैश अवार्ड है एक तरह से और गेम्स को देखें तो। नेक्स्ट आपका है आईसीसी अवार्ड 2019, इसमें आपके विराट कोहली ने विन किया है क्या, ICC spirit of the cricket award, तो ये मिला आपका विराट कोहली को। रोहित शर्मा जी को मिला है आपके क्रिकेट ऑफ द ईयर 2019, और उसके बाद में दीपक चहर ने जीता है आपका T twenty performance of 2019 award. Next अगर हम बात करें ग्रैंड स्लैम्स की, तो जनवरी में ही होता है आपका सबसे स्टार्टिंग का ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो अभी संपन्न हो पाया है। विंबलडन आपका पोस्टपोन हो गया है, मतलब कैंसिल हो गया है। तो इसमें मेंस और वुमेन्स सिंगल्स की आप देख लेना। मेंस सिंगल्स में आपका दिखा है नोवाक जोकोविच ने, ये आपकी फ़ोटो देख सकते हैं नोवाक जोकोविच की, और ये आपका टूर्नामेंट ऐसे ऑर्गेनाइज होता है। और वुमेन्स में आपका सिंगल्स में सोफिया केनिन ने जीता है, ये आपकी सोफिया केनिन की फ़ोटो देख सकते हैं। और बाकी मेंस डबल्स और वुमेन्स डबल्स, मिक्स डबल्स में आप देख सकते हैं, सभी का मैंने दिया हुआ है। ये थी एक ऑलरेडी बहुत डिटेल वीडियो, और अगर आपको इसकी वीडियो की pdf चाहिए तो आप मुझे, अ, टेलीग्राम पे ज्वाइन करके इसकी pdf प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने pdf इसकी डाल रखी है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, और फरवरी की भी मैं ऐसी डिटेल वीडियो लेके आऊँगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग, और आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, और बहुत सारी वीडियो और आने वाली है बहुत ही जल्दी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Until we meet, stay fit and stay healthy. See you, bye bye.